नमस्कार दर्शकों, आज का हमारा इस मॉड्यूल का टाइटल है शिक्षण, अधिगम और मूल्यांकन में आईसीटी का समन्वय। तो आज इस वीडियो में ऑनलाइन शिक्षा के दौरान सुरक्षा और नैतिक पहलुओं को ध्यान में रखने के बारे में बात करने जा रहे हैं। बहुत ही कम उम्र में हमारे विद्यार्थियों साइबर की दुनिया में परिचित हो रहे हैं। कोविड 19 महामारी के कारण विद्यालयों को बंद करना पड़ा, लेकिन विभिन्न डिजिटल प्लेटफॉर्मों के माध्यम से सीखने का निरंतर प्रक्रिया को सुनिश्चित करने में प्रयास किए जा रहे हैं। लाखों शिक्षक और छात्र ऑनलाइन शिक्षा का उपयोग कर रहे हैं। इसके साथ ही इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों और सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी के उपयोग में भी भारी वृद्धि हुई है। समकालिक या अतुल्यकालिक संचार के साथ साथ इंटरनेट सर्फिंग के लिए सोशल मीडिया का उपयोग शिक्षकों के साथ साथ छात्रों में भी कई गुना बढ़ा है। हालाँकि डिजिटल दुनिया में बच्चे अत्यधिक असुरक्षित है, क्योंकि वो डिजिटल दुनिया में होने वाले खतरों से अवगत नहीं है और ऐसे वातावरण में किए जाने वाले सुरक्षा उपायों को भी बहुत सीमित समझ विद्यार्थियों में है। याद रखें कि हम जो कुछ भी ऑनलाइन करते हैं, वो साइबर शब्द में एक पद चिन्ह छोड़ देता है। इसलिए हम जो भी साझा करते हैं या किसी भी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में लिखते हैं, हम जो भी अपलोड करते हैं, वो वहीं रहता है, चाहे हम उसे हटा दें या डिलीट कर दें। हमारे द्वारा हर गतिविधि ऑनलाइन प्लेटफॉर्मों पर तब भी रह जाती है। इसलिए साइबर सेफ्टी एक सुरक्षित एवं जिम्मेदारी पूर्वक तरीका है ऑनलाइन टेक्नोलॉजी के उपयोग करने का। याद रखें कि डिजिटल सेफ्टी ना केवल आपके सूचना को सुरक्षित रखने के बारे में है, बल्कि अन्य लोगों के लिए किस तरीके से सम्मानजनक हुआ जाए एवं अच्छे इंटरनेट शिष्टाचार का उपयोग करने में भी आपको अवगत करती है। इसलिए साइबर सुरक्षा में कंप्यूटर सॉफ्टवेयर और डेटा को हमले से, क्षति से या अनधिकृत पहुँच या उपयोग से बचाने के लिए डिज़ाइन की गई प्रौद्योगिकियों, प्रक्रियाएँ और अभ्यास शामिल है। चलो इसे हम एक उदाहरण की मदद से समझते हैं। एक छात्र आउटिंग के लिए जाता है और वापस आने के बाद वो सोशल मीडिया पर अपने कुछ तस्वीरें अपलोड करता है।
इसके दोस्त उन पोस्ट पर कुछ टिप्पणियाँ करते हैं, जिसके कारण छात्र असहज महसूस करता है। तो ये क्या है? ये एक साइबर बदमाशी का उदाहरण है। अब हम एक और स्थिति को लेते हैं। आप पेन ड्राइव पर इंटरनेट से कुछ डाउनलोड करते हैं और जब आप उसे फिर से अपने कंप्यूटर से जोड़ते हैं तो आपको पता चलता है कि आपके कुछ फाइलों के साथ उस पेन ड्राइव में कुछ अन्य फाइलें हैं और आप उन फाइलों को खोलने या उन तक पहुँचने में सक्षम नहीं हैं। तो आपको पता चलता है कि आपका पेन ड्राइव वायरस से संक्रमित है। ठीक है, हम कभी-कभी सुनते हैं कि कई महत्वपूर्ण साइटें अवरुद्ध हो जाती हैं या हैकर्स द्वारा डाउन कर दी जाती है, है ना? इसलिए ये हैकिंग या दूषित सॉफ्टवेयर है जो वेबसाइटों तक पहुँच को रोकती है। अब हम इस वीडियो में कुछ ऐसे उदाहरण या कुछ सुरक्षा उपाय दिखाने जा रहे हैं जो डिजिटल दुनिया में होने के दौरान आपको लेने की ज़रूरत है। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि एक मजबूत पासवर्ड निर्माण और दूसरा कारक ये हो सकता है कि कभी भी व्यक्तिगत जानकारी का खुलासा ना करें। अगर हम ऑनलाइन क्लास ले रहे हैं तो किसी के साथ भी हमारी व्यक्तिगत जानकारी प्रकट करने से पहले और किसी भी चीज़ का पोस्ट करने के दौरान सावधान रहें। इसलिए हमें अपने ऑनलाइन कक्षाओं में छात्रों और अन्य लोगों की भागीदारी की सख्ती से निगरानी करना चाहिए। कभी भी पायरेटेड सॉफ्टवेयर का उपयोग नहीं करना चाहिए। यदि आपके पास कोई मालिकाना सॉफ्टवेयर नहीं है तो ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर का ही उपयोग करें एवं अपने सोशल अकाउंट को कभी भी अनअटेंडेड या अनलॉक ना छोड़ें। इसी तरह हमें साइबर स्पेस में संचार के दौरान विनम्र होने की भी आवश्यकता है, क्योंकि याद रखें कि साइबर स्पेस में होने का मतलब यह नहीं है कि आपके व्यवहार पर नज़र नहीं रखी जा रही है या निगरानी नहीं की जा सकती है। इसलिए हमें हमेशा ऐसे टिप्पणियों को पोस्ट करने से बचना चाहिए जो दूसरों को आहत कर सकती है। हालांकि इंटरनेट संसाधनों से भरा है, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि सब कुछ हमारे लिए उपयोग करने के लिए स्वतंत्र रूप से उपलब्ध हो। यहाँ पर कॉपीराइट लाइसेंसिंग से सरोकार होता है, इसलिए जब भी इंटरनेट से कुछ भी डाउनलोड, इस्तेमाल या फिर कुछ लेने से पहले हमें हमेशा ओपन सोर्स मटेरियल देखने चाहिए या फिर यह ध्यान रखना चाहिए कि हम किसी कॉपीराइट वस्तु का उल्लंघन ना कर रहे हो। यही कुछ बिंदु है जो मैं आपके नज़रों में लाना चाहता था।
दूसरा ज़रूरी पहलू ये है जिसे हमें हमेशा याद रखना चाहिए, वो अर्गोनॉमिक पहलू है, यानी जिस तरीके से हम बैठते और जिस तरीके से हम अपने डिजिटल उपकरणों को संगठित करते हैं, यह भी हमारे शरीर और मस्तिष्क पर प्रभाव डालता है। कलाई का चोट, कंधे की चोट, दर्द, पीठ दर्द, इन सबसे बचा जा सकता है अगर हम बीच-बीच में थोड़ा आराम कर लें जब डिजिटल वातावरण में है। तो इस वीडियो में मैंने कुछ बचाव, सुरक्षा और नैतिक पहलुओं को चिन्हित किया जिन्हें डिजिटल वातावरण में रहते हुए किसी को भी ध्यान रखना चाहिए। इसलिए मैं आशा करता हूँ इस वीडियो के माध्यम से आप इन मुद्दों को समझ सकते हैं। आप सभी को धन्यवाद।